आपका एक बार फिर से वेलकम और स्वागत करता हूं दोस्तों। I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। <clears throat> दोस्तों मैं आज एक बार फिर से बहुत ही अच्छी जानकारी आप लोग के पास लेकर आया हूं। दोस्तों मेरे बहुत सारे मेरे फ्रेंड या मेरे व्यूअर है, सब्सक्राइबर है, जो भी है मुझसे पूछते रहते हैं कि मेरा पुराना सिक्का, कॉइन, नोट्स कैसे बिकेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आज मैं बताऊंगा कि पुराने नोट सिक्के कैसे, कहाँ, कब, कैसे बेचे जाते हैं, मतलब कैसे बिकते हैं वो मैं बताऊंगा, और किस टाइप के बिकते हैं वो भी बताऊंगा। तो दोस्तों जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं या जो मेरे व्यूअर हैं, तो कोई भी मैं वीडियो डालता हूं या ये इस वीडियो अगर सही जानकारी चाहिए तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें, तभी आपको सही जानकारी मिलेगी। अधूरी जानकारी बहुत ही खतरनाक होती है। तो दोस्तों वो मैं बताऊंगा। उससे पहले जो भी मेरे नए व्यूअर आएंगे पहले चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन का बटन दबाएंगे ताकि आप मेरे चैनल से जुड़ जाए GNA Collection से, ताकि मैं कोई भी जानकारी अगर मैं डालता हूँ वीडियो पे तो डायरेक्ट आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा। दोस्तों आप चैनल को जब तक सब्सक्राइब नहीं करके बेल आइकन का बटन नहीं दबाओगे तब तक मेरा कोई वीडियो आप तक डायरेक्ट नहीं पहुंचेगा। वो जैसे मैं कॉइन की जानकारी दूँ, नोट्स की जानकारी दूँ, एग्जीबिशन की जानकारी दूँ इंडिया में, हो सकता है आपके आपके नियर अबाउट एग्जीबिशन हो, आपको विजिट करना हो तो आसानी से जा सकते हैं मेरे चैनल के माध्यम से। और दोस्तों एक बार और बता देता हूँ, अगर कोई भी कॉइन नोट्स खरीदार अगर बोलता है कि मैं खरीदता हूँ और पैसे मांगता है तो समझो वो फेक है, फ्रॉड है, आपको चीट करेगा, आपको मीठी मीठी बातें बोलकर आपके पैसे रख लेगा और आपको बाद में जब आपको सपने दिखा के पैसे ठगेगा और फिर जब आप पैसे देना बंद कर दोगे वो आपको ब्लॉक कर देगा। तो दोस्तों शुरू करता हूँ। मैंने इस वीडियो का क्या नाम रखा है वो भी बता रहा हूँ कि पुराने नोट कहाँ बेचे जाते हैं, कैसे बेचाते हैं, कैसे बिकते हैं और किस टाइप के सिक्के नोट्स बिकते हैं। <clears throat> दोस्तों तो मैं वीडियो में शुरू करता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो पहले बताता हूँ, हमारे इंडिया के अंदर दस, पाँच, छः नोट्स और कॉइन का एक रूमर फैला हुआ। रूमर क्या है ना, उसकी नोट की कीमत होती नहीं है, लेकिन बाज़ार में एकदम सारे लोग मैडनेस जैसे, मतलब क्रेजी, उसको ऐसा लगता है। बहुत सारे ऐसे फेक यूट्यूबर ने अपना व्यू भराने के लिए उसने क्या किया, कुछ कॉमन नोटों का प्राइस हाई लिख दिया और ये उस वीडियो के अंदर झूठ भी बोलते हैं कि ये नोट यहाँ बिक रहा है, वहाँ बिक रहा है, वहाँ भी। मैं भी देखता हूँ तो मुझे अफसोस होता है। और चलो मैं तो देखा, मैं तो मुझे समझ में आएगा कि क्या हकीकत है, लेकिन नए नए लोग देखते हैं वो पागल हो जाते हैं, एक्साइटमेंट। अरे मेरे पाँच रुपये की नोट की ट्रैक्टर वाली की कीमत बीस लाख, पचास लाख, पैंतीस लाख, एटी फाइव लाख, तरह तरह के दिए रहते हैं। ऐसा फेसबुक ग्रुप में भी बहुत सारे ग्रुप में होता है। वो बोलता है डायरेक्ट आपके घर तक बाहर जाएगा, बस आप मुझसे कांटेक्ट कीजिए। तो जो भी अगर रजिस्ट्रेशन फ़ी के नाम पर, घर जाने के बीच के नाम पर जिसने आपसे पैसा मांगा, भूल जाइए कि वो आपसे नोट्स या कॉइन बाइंग करेगा, पहले ये दिमाग में रख लीजिए। और बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइब यूट्यूबर हैं जो फेक वीडियो बनाते हैं अपना व्यू बढ़ाने के लिए कि मेरा चैनल का लोग वीडियो देखें ताकि वो उसकी वैल्यू अच्छी हो सके, मतलब उसका व्यू अच्छा हो सके। वो कुछ पैसों के लिए लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं, जानकारी देते हैं। दोस्तों मुझे ऊपर वाले ने नॉलेज दिया तो मैं चाहता हूँ इसमें बहुत सारे वीडियो देख के, फ्रॉड देख के बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं एग्जीबिशन में, बहुत सारे का दुख सुनता हूँ, बहुत अच्छा नहीं लगता है। बहुत सारे व्हाट्सएप पे करते हैं, सर उसने मेरा इतना पैसा ले लिया उसने, तो मैं सबको यही बताता हूँ। इसके लिए मैं बोलता हूँ मेरा कोई भी वीडियो देखे तो शुरू से तो लास्ट तक बेचें। अब दोस्तों बात करते हैं पुराने नोट्स कैसे बिकते हैं, कहाँ बिकते हैं। देखिए दो सबसे पहले बेस्ट ऑप्शन है एग्जीबिशन। एग्जीबिशन के अंदर पुराने नोट सबसे आसानी तरीके से बेचते हैं। उसमें क्या होते हैं, उसमें इंडिया के हर तरह हर स्टेट से लोग आते हैं और उसमें हर तरह के बायर आते हैं, यानी नॉर्मल कॉइन भी खरीदने वाला, स्केयर भी, रेयर भी, वेरी रेयर। यानी आपके पास जिस कैटेगरी का कॉइन होगा या नोट्स होगा उसी कैटेगरी का आपको बायर मिल जाएगा। यानी आप कुछ लेके जाए, देखिए जैसे किसी कॉइन का कीमत एक का दो रुपया हो, एक का तीन रुपया हो, एक का पचास हो, एक का सौ हो, एक का पाँच सौ हो, एक का एक हज़ार हो, एक का बीस हज़ार हो, दस हज़ार, जो भी वैल्यू हो, रेयर हो, उस सब तरह का उसमें आपको बायर मिलेगा। वो बेस्ट ऑप्शन क्या है, एग्जीबिशन। एग्जीबिशन पुराने नोट्स कॉइन के जहाँ एग्जीबिशन लगते हैं, मैंने बहुत सारे एग्जीबिशन अटेंड किया है, लोगों से बात कराया है, बहुत सारे लेकर सेल करने आते हैं, जिनकी वैल्यूएबल होती है वो बिकती है, नहीं वैल्यूएबल होती है नहीं बिकती है। लेकिन दस नोट पॉइंट मैं बताने वाला हूँ कि ये चीज़ कभी लाइफ में नहीं बिकेगी। ये सारे फेक फ्रॉड होते हैं, सारे झूठ हैं। अगर दिमाग में ऐसा भरा है तो निकाल दीजिए। स्टार्टिंग करता हूँ पहले कॉइन से। सबसे पहले आपने ज़रूर कहीं ना कहीं वीडियो देखा होगा, जब मेरे चैनल को देख रहे हैं, मेरे ही चैनल को सर्च मारेंगे तो नीचे बहुत सारे लिस्ट आएगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पच्चीस पैसे, पच्चीस नहीं सर बीस पैसे, बीस पैसे कमल का फूल आप लोग के पास कहीं आया होगा, देखे होंगे। बीस पैसे कमल का फूल, उसमें सूरज रहता है, सोलह सत्रह ऐसे कुछ करके, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, जीरो जीरो, मतलब कमल के फूल की मैक्सिमम जो बीस पैसे आते हैं उसकी मैक्सिमम पचास से साठ रुपये कीमत होती है। यूएनसी हुआ तो सौ रुपया, नहीं तो एवरेज है चालीस रुपया से साठ रुपया तक, अकॉर्डिंग टू कंडीशन। तीस रुपये में भी हो सकता है, बीस रुपये में, बीस से लेकर साठ तक एक एवरेज है आपका जो कंडीशन है कॉइन का वही। कोई अगर लाख दो लाख बोलता है तो सब झूठ है, फ्रॉड है, फेक है। प्लीज़ फ्रेंड, मैं आपके लिए बता रहा हूँ, मुझे ऊपर वाले ने नॉलेज दिया तो मैं शेयर कर रहा हूँ, बस आप लोग की दुआ चाहिए और कुछ नहीं। ठीक है दोस्तों, एक हो गया बीस पैसा। अब आते हैं पच्चीस पैसा और गेंडा वाला कॉइन, इसने भी आपने सुना होगा, अरे पच्चीस वाले गेंडे को कॉइन लाख, दो लाख, दस लाख, बीस लाख, पचास लाख, टोटली फेक है, फ्रॉड है। पच्चीस पैसे कॉइन की, कॉमन कॉइन की कीमत पचास पैसे भी नहीं, एक रुपये भी हो सकती है। रेयर उसमें एक दो आता है, जिसका मैक्सिमम 200, 300 तक, 400 तक मैक्सिमम एक कॉइन की कीमत है। अगर वो रेयर हुआ तो एक दो ही कॉइन है, तो वो भी बहुत रेयर नहीं, वो यूएनसी में 400 है। ऐसे यूज कंडीशन में सौ डेढ़ सौ रुपया मैक्सिमम कीमत है। तो प्लीज़ कोई गेंडा का लाख दो लाख बताता हो, पाँच लाख दस लाख, प्लीज़ उससे दूरी बना ले। जिसने बोला समझो आप बेवकूफ़ बना रहे हैं, ठीक है। तीसरे आते हैं आपको एक रुपये का इंदिरा गांधी माला वाला सिक्का, आपने सुना होगा। इंदिरा गांधी का गवर्नमेंट ने बनाया है पाँच रुपया और पचास पैसा, ठीक है दोस्तों। उसमें ना रुद्राक्ष माला पहनती है ना कुछ है, साइड पेट होता है, वही गवर्नमेंट ने बनाया है। बीच में किसी ने रूमर फैला दिया एक रुपये का इंदिरा गांधी का सिक्का, उसके अंदर रुद्राक्ष माला है, सत्तर ठो क्वांटिटी ये वो डिस डेट, और लाख दो लाख दस लाख बीस लाख पचास लाख में बिक रहे हैं यहाँ वहाँ, बहुत सारे इसके फेक कॉइन है। एक्चुअली में ये कॉइन बना ही नहीं है, एक टोकन है दोस्तों। मैं हकीकत बता रहा हूँ, वो कॉइन मैं चेन्नई से ख़रीदा था, मेरे यहाँ से पैंतीस सौ किलोमीटर जाके, और लाइफ का पहला बाइंग था, दस हज़ार में एक सिक्का आज भी मेरे पास पड़ा हुआ है। तो दोस्तों वो एकदम झूठ है, फेक है, फ्रॉड है। मैं अब तो दस, मेरा तो वो मेरा लर्निंग का चार्ज था, तो मैंने कितने में ख़रीदा, दस हज़ार, और जाने में दस हज़ार, बीस हज़ार। वैल्यू क्या है, वो है जीरो, वो टोकन है, यानी सरकार ने उसको नहीं बनाया, लोगों ने अपने बना के रेयर बना दिया। तो प्लीज़ उसके पीछे ना पड़े। बाकी शौक के लिए कुछ भी आदमी कर सकता है, लेकिन वो ऐसा कुछ बना नहीं हुआ। एक रुपया इंदिरा गांधी का हो गया। अब आप गे, गेंडे वाले का आप जान गए। फिर एक बहुत सारे लोग उड़ाते उन्नीस सौ पचासी का H mint mark, H mint mark एक रुपये का आता है। बोलते अरे सर दो लाख तीन लाख चार लाख पाँच लाख, प्लीज़ उसका कोई वैल्यू नहीं है, कॉमन है, कोई कीमती ही नहीं, नहीं है। एक रुपया है तो दो रुपया कीमत होगा, तीन रुपया पाँच रुपया, उससे ज़्यादा उसकी वैल्यू नहीं है दोस्तों। दोस्तों ये नहीं चार का मैंने तो बता ही दिया, मुझे दो दो दिमाग में आ रहा है जो जो लोगों से सुनता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो वो हो गए। अब आते हैं नोट के अंदर, सबसे ज़्यादा रूमर फैला हुआ है पाँच रुपया ट्रैक्टर का नोट। ऐसा लगता है जिसको मिल गया हो समझो लाखपति करोड़पति हो गया। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। पाँच रुपये ट्रैक्टर की नोट दो वैरायटी में, एक में तो साइड में गांधी जी रहते हैं, एक में अशोक स्तंभ रहते हैं। तो ट्रैक्टर इशू नोट में कोई ऐसा नोट ही नहीं बना जिसका मैक्सिमम ट्रैक्टर इशू नोट में कीमत है एक दो सौ रुपया। मैं अगर मतलब बहुत रेयर रहा तो एक नोट की कीमत है डेढ़ से दो सौ, वो भी यूएनसी होने से, यूएनसी मतलब गड्डी का नोट होने से एक दो सौ रुपया मैक्सिमम कीमत है। रेयर गवर्नर में आते हैं वो है अमिताभ घोष। सिंगल नोट की कीमत सौ डेढ़ सौ रुपये होती है, बस यही उसकी कीमत है। पूरे ट्रैक्टर नोट में कोई रेयर नहीं आता है। मैक्सिमम सात रुपया, आठ रुपया, नौ रुपया, दस रुपया, ग्यारह रुपया, यानी इंग्लिश में बोले तो सेवन रुपीज़ से टेन रुपीज़ मैक्सिमम एक ट्रैक्टर पाँच रुपये वाली नोट की कीमत होती है, जिसके पीछे सूरज ढलता है, आप देखते होंगे। तो प्लीज़ इस फ्रॉड से बचे। कोई बोलता है लाख दो लाख, समझो बेवकूफ़ी है। आजकल तो ऐसा है, आप फ्रॉड वाले आप कोई भी कॉइन भेजो दस बीस लाख तो बता ही देंगे। फिर बोलेंगे भैया रूल है कंपनी का, रजिस्ट्रेशन कराओ, प्रोसेसिंग कराओ, मेरा आदमी जाएगा, जीएसटी फीएसटी सब झूठ बात है, एकदम बिल्कुल फ्रॉड, लायर लायर जो बोलता है वो लायर होगा। ऐसा जिसने बोला वो एकदम झूठ है, तो प्लीज़ उससे दूरी बना के रखे।
ये सारे फ्रॉड हैं। अच्छा, एक और एक सौ रुपये में आते हैं, कोबाल्ट इशू का नोट होता है जिसके पीछे चार लेडीज झुकी हुई रहती हैं, तीन या चार आती, कोई बोलता है पाँच मिलने से पाँच लाख, दस लाख, बीस लाख। वाइट में कोबाल्ट इशू नोट आता है, उसके पीछे में लेडीज लोग झुकी हुई रहती है। जो एग्रीकल्चर होता है तो उसमें बहुत सारे, मैं खुद मेरे पास ऑफर है कि आप पांच लेडीज़ वाला जो झुक के काम कर दोगे तो दस लाख देंगे, बीस लाख देंगे। दोस्तों बहुत सारे ऐसे नए नए लोग इस लाइन में पढ़ के बर्बाद भी हो गए हैं। देखिए इस फील्ड में वार कमाई भी है, रेयर मिलता है तो प्रॉफिट भी है, ऐसा नहीं कि सब चीज़ का प्रॉफिट है, लेकिन जब फी के पीछे आप पागल होंगे तो फिर तो नुकसान के अलावा कुछ नहीं, समय पे बर्बाद होगा, पैसा बर्बाद होगा। इसलिए जितने भी फ्रेंड होते हैं मैं बोलता हूँ मेरा कोई वीडियो देखो शुरू से लास्ट तक देखो, एग्जैक्ट जानकारी मिलेगी। हाँ, इंडिया में बहुत सारे नोट है, गड्डियाँ है, बनी हुई हैं, महंगी भी बिकती हैं, तो उसकी जानकारी मैं अपने चैनल पे देता रहता हूँ। तो आप लोग वीडियो तो देखते नहीं है, दो चार कॉइन दस कॉइन जिसके बाद फ़ोटो व्हाट्सअप पे भेज दिया। अरे भैया आप ही लोग के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, मेरे पास उतना समय नहीं है कि पर्सनली मैं टाइम दे पाऊँ आपको। मेरे वीडियो भी देखिए, उसमें चैनल में है। अब देखिए मेरा पीछे व्हाट्सअप भी रहता है तो व्हाट्सअप भेजते रहते। अब बताओ डेली सौ मैसेज आएगा, आप ही लोग बताओ मैं कैसे रिप्लाई कर दूंगा। सौ अगर मैसेज में दस दस फोटो आए तो एक हज़ार हो गया, एक हज़ार फ़ोटो मेरे मेमोरी में जगह होना भी तो चाहिए। तो आप लोग दिमाग लगाइए, आपके पास जो है, आपको एक वीडियो देखा, नंबर मिला, फटाक दे मैसेज कर दिया। अरे प्लीज़ फ्रेंड मेरे चैनल GNA Collection पे जाए, वीडियो देखें, जो नोट है क्वाइन है अलग रखे, उसमें वीडियो सर्च मारे, बहुत सारा वीडियो लिस्टिंग है, धीरे धीरे आप नीचे देखें तभी हो पाएगा। आप लोग सोचते हो शॉर्टकट रास्ता, बैठे बैठे हमारी करोड़पति लखपति, तो ऐसा कोई नहीं है दुनिया में जगह जो शॉर्टकट है, वो गलत से ही होता है, ऑनेस्टी से नहीं होता है। हाँ, इस फील्ड में कीमती नोट है तो उसके लिए पहले इंफॉर्मेशन लीजिए ना, बिना बिना जानकारी का आपको कैसे मालूम पड़ेगा कि ये जानकारी महंगा नोट है। आप जानकारी तो लेते नहीं हो, जो पास है वही गीत गाते हो। अरे आप देखो मेरे चैनल पे एक सौ अस्सी वीडियो डाले हैं और आप लोग वीडियो नहीं देखते हो, भागते हो, अपना जो एक दो वीडियो देखा, नंबर मिला, चलो चलो बेचने। तो मेरे चैनल पे जो मैं रेट बताता हूँ उसी में एग्जीबिशन में बिकता है, जिसको बोलते हैं प्रदर्शनी। कोई आदमी घर पे नहीं जाता लेने, बहुत रेयर होता है तो उसका एक ऑप्शन है व्हाट्सएप में बता, बहुत कीमती है, जैसे हमें पसंद आ गया, हो सकता है मेरा उस एरिया में टूर हुआ तो ही मैं जाकर ले सकता हूँ, ऐसा नहीं स्पेशली मैं किसी चीज़ के लिए नहीं जाता, वो भी मेरे कलेक्शन में नहीं है, अच्छा है, रेयर है तो ही मैं लेता हूँ। कॉमन कॉइन की कोई कीमत। और सारा जानकारी आपको चाहिए, आपकी कॉइन की नोट्स की क्या वैल्यू है, तो मेरे चैनल पे वीडियो है, तो आप लोग तो वीडियो देखते नहीं है, शॉर्टकट चुने, व्हाट्सअप करो, कॉल करो, ज्ञान देने, बस परेशान करो। अरे परेशान मत कीजिए, आपके ही लिए मैं वीडियो बनाया हूँ, चैनल बनाया हूँ, मुझे क्या काम है, मेरा तो वर्क है, मैं करता हूँ। अदर वर्क से मुझे ऐसा नहीं कि आपसे कोई मुझे प्रॉफिट चाहिए, मैं कोई पैसा लेता हूँ, कोई चार्ज लेता हूँ। हाँ, बहुत सारी चीज़ मुझे पसंद आती है तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो सिर्फ प्राइस जानते हैं। अरे दोस्तों, तो प्राइस जानने के बाद फिर क्या करते हो, रख लोगे?
फिर कोई नया आदमी आएगा, सौ, दो सौ, पाँच सौ दोगे, उसको दे दोगे। तो दोस्तों अगर हमें पसंद आता है, हमें ही नहीं दोगे, हमसे जानकारी लोगे तो फिर मैं कैसे जानकारी दूँ? तो उस वैसा ही अगर जानकारी चाहिए तो उसके लिए एग्जीबिशन में आप लोग आइए ना, एग्जीबिशन में विजिट कीजिए, जो जानकारी लेना है, सेल करना है, सब मिलेगा। और मेरे जो भी जानकारी है मेरे चैनल पे है, मैंने चैनल पे हर चीज़ का सेवन एट सिक्स हो, स्टार नोट हो, ट्रैक्टर वाला नोट हो, एक की गड्डी हो, दो की गड्डी हो, पाँच की गड्डी हो, दस की गड्डी हो, सब की जानकारी मतलब हर कॉइन की मैं दे रहा हूँ धीरे धीरे करके। तो आप उस पर देखो और बाकी जानकारी जो नहीं मिलती है मेरे चैनल पे तो उसको व्हाट्सअप कीजिएगा, तो मैं अपने समय के हिसाब से मैं रिप्लाई दे पाऊँगा। और सेल करना है तो बेस्ट ऑप्शन एग्जीबिशन। तो अब दोस्तों एक और बात बता रहा हूँ दोस्तों, तीन जगह भी इंडिया में एग्जीबिशन हो रहा है, वो भी इसी में जानकारी दे रहा हूँ, इसलिए बोलता हूँ पूरा वीडियो देखोगे तभी सही जानकारी मिलेगी। दोस्तों तीन जगह एग्जीबिशन होने वाला है। सबसे पहले चार पाँच छः नवंबर को कोलकाता में एग्जीबिशन है, उसका मैंने वीडियो बना के डाल दिया है। दूसरा एग्जीबिशन है तेरह चौदह पंद्रह नई दिल्ली में होने वाला है, उसका भी मैंने वीडियो बना के डाल दिया है कि किस जगह पे है, किस समय में, किस डेट में, कैसे रूट है, मैंने सारा। तीसरा एग्जीबिशन है हैदराबाद, उसका मैंने नहीं बताया। जो हैदराबाद, जो साउथ से मेरे फ्रेंड अगर कोई वीडियो देखते हैं, हैदराबाद हो गया, तेलंगाना हो गया, उसको क्या बोलते हैं, तेलंगाना और आंध्रा या उधर बेंगलोर, उधर महाराष्ट्र, जो नज़दीक हो उनके लिए हैदराबाद में एग्जीबिशन होने वाला है, उन्नीस बीस इक्कीस नवंबर को होने वाला है। तो मैं दोस्तों दो जगह रहूँगा, तीनों जगह रहूँगा। कलकत्ता भी मिलूँगा आपसे, अगर मुझे कुछ देना चाहते हैं तो मैं कलकत्ता में स्टॉल नहीं लिया हूँ, मैं बाहर मिलूँगा आउटसाइड में। अंदर में स्टॉल वाले के पास क्या होता है ना, जो स्टॉल लेता है तो बोलता है कोई भी काम करना स्टॉल पे, मैं मिलूँगा, मुझसे जो हेल्प चाहिए मैं एग्जीबिशन में करूँगा। दिल्ली में मेरा स्टॉल है, अपना काउंटर है, जिसको अपना नोट्स कॉइन बेचना है वो मुझे डायरेक्ट मेरे काउंटर पे आए, नोट हो, गड्डी हो, कुछ भी हो, ये भी नहीं थी पुराने नोट्स कॉइन। तो जो मैंने नहीं, जो मैं बताया हूँ कि कॉमन वाला, जो फेंक वाला, वो सब नहीं लेता हूँ, जो जेन्युइन होता। तो मेरा स्टॉल है दिल्ली के अंदर है, वो स्टॉल नंबर है ए पंद्रह, बैनर लगा होगा GNA Collection, तो उससे आप पूछ सकते हैं, उसके ऑर्गेनाइजर है मुकेश वर्मा जी हैं। अगर आप जाएं बोलें मुकेश वर्मा जी से मिलना, उनसे बोलना है कि GNA Collection या गुलाब जी का मुझे स्टॉल पे जाना है तो वो बता देंगे। और मैं ऐसे भी पहले दिन मैं अपना मॉर्निंग में वीडियो बना दूंगा, उसमें मैं बताऊंगा कैसे मेरे स्टॉल पे आना है, वो भी बताऊंगा। और तीसरा हैदराबाद है, वहाँ भी मैं आपको मिलूंगा, वहाँ पे एग्जीबिशन है, वहाँ पे मैं मिलूंगा। तो जो भी मेरे फ्रेंड मुझे कॉइन नोट्स कुछ भी सेल करना चाहते हैं तो बेस्ट ऑप्शन है एग्जीबिशन। तो प्लीज़ फ्रेंड एग्जीबिशन अटेंड करें, आपको सुविधा हो। पहले आप नोट और कॉइन की वैल्यू जान लें। वैल्यू जानने के लिए क्या करना है, मेरे चैनल पे वीडियो देखना है। और जो मैं वीडियो में बताता हूँ वही रेट में मैक्सिमम नाइन्टी नाइन परसेंट उसी रेट में नोट बिकेगा आपका एग्जीबिशन में, बचा एक परसेंट, तो एक परसेंट का कुछ नहीं है, दस बीस परसेंट आपका जो रेट बताता है उसमें पाँच परसेंट कोई बढ़ा के भी दे सकता है, पाँच परसेंट घटा के भी दे सकता है, according to according to condition या अकॉर्डिंग टू नीड, यानी किसी को ज़रूरत है तो ज़्यादा भी दे सकता है। एवरेज प्राइस जो मैं बताऊँ वो कोई भी ले लेगा, या बहुत वो फिर वो अगर कॉमन हो गया तो थोड़ा लो रेट में मिलेगा, लेकिन बिकेगा ज़रूर। तो दोस्तों बेस्ट ऑप्शन कहाँ बिकता है पुराना नोट्स कॉइन? एग्जीबिशन में अंदर। तो आप देखिए आपके पहले कॉइन नोट्स की क्या वैल्यू, आप मुझे व्हाट्सअप करो पहले वैल्यू बताइए, उतना मेरे पास समय नहीं है, आप लोग के लिए वीडियो बनाया वहाँ देखो, मैं ऐसा तो नहीं बैठा हूँ, मेरा और भी तो काम है, बस मुझे जानकारी है जो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, आपका फ़ायदा हो, बस आप लोग की दुआ और आशीर्वाद चाहिए। इसी के लिए मैंने ये चैनल चालू किया है कि बहुत सारे गरीब लोग, मिडिल क्लास के लोग पैसे के चक्कर में बर्बाद हो रहे हैं, किसी का भला हो जाए तो मेरा क्या जाता है। दोस्तों इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि ये जानकारी जो मैं दिया हूँ ये सही और जेन्युइन जानकारी पूरे लोगों को जानकारी हो जाए। आप लोग तो गलत वीडियो को बहुत शेयर करते हो, सही वीडियो को शेयर करोगे तो सबका भला होगा, आपका भी फ़ायदा हो। हो सकता है आप जिससे शेयर करो उसको ये जानकारी मिले तो उसका आँख का पर्दा हटे, जो सपना देखे रहते लाख करोड़ का। तो बस मेरा यही मकसद है, इस वीडियो को इंडिया में आप जो भी वीडियो वेवर देखें, व्हाट्सअप में हो, फेसबुक में हो, ट्विटर में हो, जहाँ दिल करे उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि उस लोगों के पास सही जानकारी मिल जाए। दोस्तों।